Hello guys, this is Swadesh Singh and now you watching Crypto Beginner. तो गाइस आज की वीडियो हम बात करेंगे कि आईडीओस में आप पार्टिसिपेट करने के लिए आपको क्या करना होता है, ठीक है। तो हम आईडीओस के बारे में बात करेंगे और हम मोबाइल से ही बात करेंगे क्योंकि बहुत सारे यूज़र्स हैं जो फ़ोन यूज करते हैं, तो उनको लगता है कि हम बिना बिना मोबाइल के नहीं कर सकते आईडीओस में पार्टिसिपेट्स। तो गाइस ऐसा कुछ भी नहीं है, आप मोबाइल से भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और बिल्कुल इजी स्टेप्स से, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर जो अभी तक आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो गाइज़ वीडियो में भी थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि काफ़ी चीज़ें हम कवर करेंगे, तो वीडियो को स्किप मत करना। बीच-बीच में ऐसे पॉइंट्स हैं जो आप आपसे शायद मिस हो जाएं और फिर आपको दूसरा वीडियो देखना पड़े, तो ऐसा गाइज़ मत करना और आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो वीडियो बिल्कुल स्किप मत करना। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ। तो गाइज़ ये डिस्क्लेमर पढ़ लीजिए, क्या रिस्क है, हम कोई फाइनल एडवाइज़र नहीं है, फाइनेंशियल एडवाइज़र। तो गाइज़ <laughs> प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा वो हो सकता है क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ा ठीक नहीं है, तो आप लोग प्लीज़ उसके लिए थोड़ा वो मत होना। तो यहाँ पे हम आईडीओस की बात करते हैं, हम आईडीओस क्या होते हैं। तो यहाँ पे गाइस कोई प्रोजेक्ट होता है जो शायद आप वीडियोस गेम से रिलेटेड हो या कोई भी किसी चीज़ से रिलेटेड हो, तो वहाँ पे ही अपना कॉइन लिस्ट करते हैं। तो वो कॉइन डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पे लिस्ट करते हैं और उसके आ, उसकी जो गाइस वो होता है। तो गाइज़ पहले वो प्राइवेट सेल में जो उनकी टीम होती है वो कॉइन कुछ बाई करती है, और फिर गाइज़ एक और सेल होती है जो यानी बहुत ख़ास लोगों को मिलता है टोकन्स उनका, और फिर एक वाइट लिस्टिंग होती है जो जो गाइज़ लिस्टिंग के पहले ही होती है, जिसमें कुछ यूजर्स होते हैं उनको टोकन वो थोड़ा कम प्राइस पे मिलता है, और उसके बाद कॉइन की लिस्टिंग होती है और लिस्टिंग का प्राइस डिफरेंट रहता है। तो इसी तरह हम प्रॉफिट अर्न करते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि कितने प्लेटफॉर्म हैं जहां पे आईडीओस आते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ पॉपुलर प्लेटफॉर्म की बात करेंगे जो पॉपुलर प्लेटफॉर्म है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं B S C pad. B S C pad guys ये प्लेटफॉर्म है, काफ़ी पॉपुलर है क्योंकि ये बाइनेंस स्मार्ट चेन पे काम करता है। बाइनेंस स्मार्ट चेन पे, क्योंकि बाइनेंस स्मार्ट चेन पे क्या होता है कि यहाँ पे फ़ीस आपको बहुत कम करनी पड़ती है। जैसे कोई भी आप क्लेम करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो यहाँ पे आपको अंडर वन डॉलर के फ़ीस लगता है, जहाँ की इथीरियम पे आपको देना पड़ सकता है पचास से साठ डॉलर या हंड्रेड डॉलर फीस देनी पड़ती है। तो यहाँ पे बीएससी पे ये काम करता है, ठीक है, बीएससी स्मार्ट चेन पे है। तो इसमें पार्टिसिपेशन के लिए आपको क्या करना होता है, तो यहाँ पे हम बात करते हैं, अगर जो आप इसकी साइट पे आएंगे, यहाँ पे B S C pad, B S C pad dot com पे, और यहाँ पे व्यू ऑल प्रोजेक्ट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं इनका एक प्रोजेक्ट आ रहा है, ठीक है। तो प्रोजेक्ट आने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे इसको ओपन करते हैं और इसकी कंडीशन देखते हैं, ठीक है। इसकी कंडीशंस क्या होती है, इसमें पार्टिसिपेशन के लिए क्या होता है, तो सब इसमें सब कुछ लिखा रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं snapshot when Wednesday April fourteen five P M, ये स्नैपशॉट में इसको थोड़ा मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप यही है, और दूसरा ये चौदह अप्रैल से सोलह अप्रैल तक चलेगा। Public sale token price zero point zero five seven पर बी यू एस डी, यानी जो इनका टोकन का प्राइस होगा वो पब्लिक सेल टोकन में इतना होगा, ठीक है। एलोकेशन राउंड ओपन फ्राइडे, ठीक है, यानी फ्राइडे को आप वो जो आपके फंड का एलोकेशन होगा कि आपको कितना टोकन क्लेम करने को मिलेगा। और यहाँ पे थर्ड हम बात करते हैं पब्लिक सेल, ठीक है, फ्राइडे सिक्सटीन्थ अप्रैल को होगी, जो सबके लिए अवेलेबल होगी, कोई भी यानी, ठीक है। और pancake listing date time Friday six April चार पी एम, ठीक है। तो यहाँ पे चार पी एम पे ये कॉइन लिस्ट होगा जो सभी लोग ट्रेड कर पाएंगे, ठीक है। मैक्सिमम टोकन सप्लाई देख सकते हैं, B S C pad public sale और काफ़ी चीज़ें, ठीक है। तो ये इसमें रिक्वायर्ड क्या है, यहाँ पे K Y C, K Y C full details about K Y C process here, यहाँ पे क्लिक करके आप उसे के वाई सी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें हमको पार्टिसिपेट कैसे करना है, ठीक है। पार्टिसिपेट करने के लिए हमको एक स्टेप बैक जाना है, एक स्टेप बैक जाना है। तो इसके लिए आपको मैं यहाँ पे बता दूँ, इसमें हम बैक करते हैं थोड़ा और, तो यहाँ पे मैं बता दूँ, इसके लिए आपको यहाँ पे टोकन्स होल्ड करने होते हैं, ठीक है। यहाँ पे टोकन होल्ड करने पड़ते हैं आपको बी एस सी पैड के टोकन्स। तो बी एस सी पैड के टोकन्स जैसे आप होल्ड करते हैं यहाँ पे एक हज़ार ब्रॉन्ज, ठीक है। तो यहाँ में आपको गारंटीड यहाँ पे एलोकेशन मिलेगा, यानी आपको पार्टिसिपेशन मिलेगा। तो एक हज़ार टोकन आप अगर जो होल्ड करते हैं बी एस सी पैड की, जिसकी टोकन की एक टोकन की कॉस्ट है कुछ शायद पाँच डॉलर के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी फंड लोड, लोड करना पड़ता है, और ये आपको तब तक लोड करना पड़ता है जब तक आपका जो स्नैपशॉट वन जहाँ पे मैंने बताया था, मैं बात करूँ स्नैपशॉट, जब से स्नैपशॉट वन होता है स्नैपशॉट टू तक जब तक कई लिस्ट नहीं होता, उसमें आप डिटेल्स देख सकते हैं। तो यानी छः सात दिन के लिए आपको वो ये टोकन्स होल्ड करने होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको वाइट लिस्टिंग के रिक्वायरमेंट देख सकते हैं, लाइक कमेंट रिट्वीट करना होता है, जिसका भी आईडीओ आ रहा है, जैसे हमने वो आईडीओ देखा तो उसकी कम्युनिटी को उसे फॉलो करना पड़ता है। ट्विटर, टेलीग्राम भी हो सकता है, फेसबुक भी हो सकता है। और guaranteed allocation yes, pool weight इतना। तो यहाँ पे पूल वेट की हम बात करते हैं तो अगर जो आपने एक हज़ार टोकन होल्ड किया है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको एक हज़ार टोकन के बदले पूरा पूरा आपको मिल जाएगा आ, उसका टोकन जो कि टोकन लिस्ट होने वाला है, तो उतना नहीं मिलेगा, उसमें से कुछ ही फंड आपका एलोकेट एलोकेट होगा। वो एलोकेट डिपेंड करता है कि उसके कितने यूजर्स हैं, उसमें कुछ कैलकुलेशन होगी, कुछ फार्मूला होगा, उसी की बेसिस पे सबको एलोकेशन मिलता है, ठीक है। तो सारी डिटेल्स आपको कैलकुलेट करके आप निकाल सकते हैं कि मुझे कितना एलोकेशन मिलेगा। तो यहाँ पे सिल्वर है, सिल्वर में भी आपको लाइक कमेंट रिट्वीट करना होता है और इसका पूल वेटेज ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको थोड़ा एग्जांपल में भी हम बता देंगे कि कितना पूल वेटेज का मतलब होता है। और गोल्ड में आपको कोई भी फॉलो वॉलो नहीं करना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे आपको देख सकते हैं स्नैपशॉट के से ही आपको लोड करना पड़ता है फंड, ठीक है। तो यहाँ पे प्लेटिनम भी देख सकते हैं, सारी हैं। तो इसको हम थोड़ा लर्न मोर पे आपको क्लिक करके दिखाते हैं थोड़ा डिटेल में, ठीक है, कैसे आपको कितना एलोकेशन मिलेगा, किस तरह मिलेगा। तो यहाँ पे हम थोड़ा नीचे जाते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे एग्जांपल इसको पढ़ सकते हैं। ब्रॉन्ज का एक हज़ार टोकन है, यहाँ पे ब्रॉन्ज वाले में आपको ट्विटर लाइक से कमेंट करना पड़ता है, इसमें भी कमेंट करना पड़ता है, और गोल्ड में नहीं करना पड़ता है, प्लेटिनम में नहीं करना पड़ता है, ठीक है। और हम एलोकेशन देख लेते हैं, एलोकेशन कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। मान के चलिए आपने हंड्रेड ब्रॉन्ज यूजर है, उन्होंने टोटल फंड तीन हज़ार तीन सौ पचपन टोकन्स होल्ड किए हुए हैं बी एस सी पैड के, तो उनको सबको मतलब जो टोटल एलोकेटेड मिलेगा तीन लाख बीस हज़ार ऐसे कॉइन्स मिलेंगे जो सौ लोगों को मिलेंगे, ठीक। इसमें से दो लाख चालीस हज़ार टोकन मिलेंगे अगर जो पच्चीस सिल्वर होल्डर हैं। तो इसी तरह डिस्ट्रीब्यूशन होता है। और यहाँ पे हम बता दूँ, ठीक है, तो यहाँ पे इस तरह सब कुछ चीज़ें काम करती हैं। और तो सबसे पहला जो स्टेप यही रहता है कि आपको जैसे ही स्नैपशॉट वन से आपको ये टोकन होल्ड करना होता है, ठीक है। तो इस टोकन को होल्ड बाई करने के लिए आप सिंपली यहाँ पे बाई ऑन पैनकेक स्वैप पे क्लिक कर सकते हैं। बाई ऑन पैनकेक स्वैप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इसे क्लिक करके डाउन वो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ रही। तो गाइस यहाँ पे इसे हम कैसे स्वाइप करना है सब कुछ अभी हम डिटेल्स में बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम प्रोजेक्ट्स पे क्लिक करते हैं।
प्रोजेक्ट्स पे क्लिक करने के बाद हम इस पर क्लिक करते हैं, ठीक है। इसको हम देखते हैं इसमें हम पार्टिसिपेशन कैसे लें, ठीक है। ये पार्टिसिपेशन कैसे लेते हैं, तो स्नैप डे चौदह अप्रैल, आज तारीख है तेरह अप्रैल, ठीक है। तो चौदह अप्रैल पाँच ए एम से ये स्टार्ट होगा। तो अभी भी आप टोकन्स बाई कर सकते हैं, टोकन्स बाई करना है। और स्नैपशॉट टू होगा तो इसमें सोलह तारीख या पाँच ए एम तक आपको ये टोकन्स शायद वो करना है, या फिर आप कुछ ज़्यादा दिन के लिए भी होल्ड कर सकते हैं, ठीक है। जब तक आपको टोकन मिल ना जाए एलोकेशन, तब तक भी आप होल्ड कर लिए, कोई आपका लॉस नहीं है, ठीक है। तो तब तक भी टोकन होल्ड कर सकते हैं। और यहाँ पे सारी डिटेल्स दी हुई हैं। अभी इसका शायद वाइट लिस्टिंग फॉर्म चालू नहीं हुआ है, जैसे ही चालू होता है तो मैं आपको ये चीज़ मैं आपको टेलीग्राम में या सब कुछ बता दूंगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं white list requirement for bronze and silver members. तो यहाँ पे join the dot Telegram, follow उसे कर लीजिए। यानी आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे फॉलो करना है, ट्विटर पे फॉलो करना है और बी एस सी पैड को भी ट्विटर पे फॉलो करना है, ठीक है। और यहाँ पे create a tweet on your Twitter account, आपको अपने ट्विटर अकाउंट से एक ट्वीट क्रिएट करनी होगी, जो कि होगी यहाँ पे, उसमें आपको मेंशन करना होगा, सॉरी गाइस, जहाँ पे आपको मेंशन करना होगा hash tag B S C pad और dot and share the link, आपको लिंक भी शेयर करनी होगी, ठीक है, उनके साथ कि आप वो लोग देख सकें कि आपने ऐसा ट्वीट किया है कि नहीं, ठीक है। Follow this step in the white list form, इस पर हम क्लिक करेंगे और देखेंगे कि इसमें आपको स्टेप्स क्या दिए हुए हैं, ठीक है। चलिए इस पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं what is your B S C address, यहाँ पे आपको बी एस सी एड्रेस देना है। तो बी एस सी एड्रेस आपको क्या देना है, यहाँ पे आपको बी एन बी का दे सकते हैं, ठीक है। यानी यहाँ यहाँ पे आप दे सकते हैं आपको trust wallet जो डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है जिसमें आपने टोकन को होल्ड कर रखा है उसी का आपको देना है, ठीक है, आपको दूसरे का नहीं देना है। तो यहाँ पे हम रिसीव के बटन पे क्लिक करते हैं। रिसीव के बटन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे
तो यहाँ पे आपको बी एस सी सर्च करना है, ठीक है, स्मार्ट चेन, ठीक है, B S C smart chain पे इसे कॉपी कर देते हैं। कॉपी करके आपको यहाँ पे इस पे आपको डालना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको अपना ट्विटर यूज़र नेम डालना है। वो लोग चेक करेंगे कि आपने उसे सारी कंडीशन फॉलो किया है कि नहीं। और आपको यहाँ पे वो लिंक क्लिक करना है, वो लिंक की कॉपी करके वो लिंक यहाँ पे शेयर करनी है जो आपने ट्वीट किया है, जो बी एस सी पैड ये सबको ट्वीट किया है, तो ये लोग क्रॉस चेक करेंगे और बी एस सी वॉलेट एड्रेस से अब वो ये चीज़ आइडेंटिफाई करेंगे कि आपने जो बी एस सी एड्रेस डाला है अपने वॉलेट का, उसमें आपने B S C pad tokens hold किए हैं या नहीं किए हैं। तो ये चीज़ आपको वहाँ पे सेंड करें, तो आपको क्रॉस चेक करेंगे, आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। ये आपको इतनी चीज़ें करनी है, ठीक है, ज़्यादा कंफ्यूज मत नहीं होना है। जो मैंने पहले कंडीशन बताई उनको ज्वाइन द डार्ट टेलीग्राम, देखिए यहाँ पे सारी कंडीशंस हैं, इतने सारे स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं, सबको फॉलो करना है और एक ट्वीट करनी है, दैट्स इट, ठीक है। सबसे पहला क्या हमने बताया, B S C pad tokens buy कीजिए एक हज़ार टोकन्स ब्रॉन्ज के लिए। फिर आप क्या कीजिए, इनको सारे सोशल मीडिया पे फॉलो कीजिए, एक ट्वीट कीजिए जो इन्होंने बताया कैसे क्या ट्वीट करनी है, ठीक है, सब कुछ लिखा हुआ है। B S C pad dart hashtag के साथ ट्वीट कर ट्वीट करनी है और अपने वॉलेट का एड्रेस देना है और अपने <coughs> ट्विटर यूज़र नेम बताना है जो आपके ट्विटर का यूज़र नेम है, ठीक है, वो भी आप चेक कर लेना यूज़र नेम प्रोफाइल में जाके, और यहाँ पे आपको वो लिंक लिंक शेयर करनी है, ठीक है। यानी ट्वीट ट्विटर की जो आपने ट्वीट किया है वहाँ पे एक शेयर का ऑप्शन होता है, उस उस पर शेयर करेंगे तो आप उसे लिंक कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देनी है और सबमिट कर देना है, आपका इतना काम हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी स्नैपशॉट टू या लॉन्च होगा तो यहाँ पे आपको वो टोकन जो आपको डिस्ट्रीब्यूट होगा तो वो आपको क्लेम करना होगा, ठीक है। तो वहाँ पे क्लेम करने के लिए आपको यहाँ पे ट्रस्ट वॉलेट में जाना होगा। ट्रस्ट वॉलेट में जाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा डी ऐप्स पे, ठीक है। तो डी ऐप्स पे क्लिक करना होगा। डी ऐप्स पे क्लिक करने के बाद आपको B S C pad dot com पे क्लिक करना है, ठीक है। B S C pad dot com पे क्लिक करते हैं, चलिए ओपन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करना है और ट्रस्ट वॉलेट क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही कनेक्ट कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये कनेक्टेड हो गया। तो जैसे ही स्नैप स्नैपशॉट टू आएगा तो वहाँ पे यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट्स पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो प्रोजेक्ट्स पे क्लिक करने के बाद यहीं पे आपको एक क्लेम का ऑप्शन दिखेगा। जैसे ही क्लेम करेंगे तो क्या होगा कि आप वो सब कुछ क्रॉस चेक कर लेगा, आप, आप एलिजिबल हैं, क्योंकि वहाँ पे आपका ये जो बी एस सी
ये एड्रेस है, वहाँ पे सब कुछ चीज़ें वो चेक कर लेंगे और और यहाँ पे आपको क्लेमेबल अमाउंट दिखेगा जो कि आप क्लेम कर पाएंगे, ठीक है। जैसे क्लेम करेंगे आपको डार टोकन जो भी है यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है, वो टोकन्स मिल जाएगा और तब उसे लिस्टिंग के बाद उसे आप सेल कर सकते हैं, ठीक है। तो सेल कर सकते हैं और यही था। फिर आप कैसे सेल करना है वो भी आप चीज़ कर सकते हैं। तो वहाँ पे अगर जो आपको token B S C pad token buy करना है तो वो भी बहुत सिंपल चीज़ है, पैन केक स्वैप में जाके आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। वो नॉर्मल ट्रेडिंग है, वो मैंने इसके लिए अलग से एक वीडियो बनाया है, वो आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं दो जो पोल्का स्टार्टर और एक और किक पैड। तो यहाँ पे मैं बता दूँ जो पोल्का स्टार्टर और किक पैड ये जो प्लेटफॉर्म है, ये जो प्लेटफॉर्म गाइज़ हैं, ये गाइज़ इस पे इथीरियम के इथीरियम चेन पे सारे जो प्रोजेक्ट हैं वो आते हैं। तो यहाँ पे इनकी फ़ीस ज़्यादा लगती है, स्टेप्स यही रहते हैं, वाइट लिस्टिंग होता है, इनका टोकन भी उसी तरह आपको होल्ड करना होता है और उस तो सब कुछ चीज़ें यही होती हैं और आपको वहाँ पे सारी चीज़ें वहाँ पे लिखी होती हैं, क्या रूल्स होते हैं। अगर जो आप एक ही चीज़ देखेंगे तो सब कुछ आपको पता चल जाएगा। तो आई अगर जो गाइस आपको इस वीडियो के दौरान कोई भी दिक्कत, कोई डाउट्स हो रहे होंगे तो आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर लीजिए, मैं आपको पर्सनली आपको गाइड कर दूंगा, ठीक है। वहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं इनके भी सब कुछ एलोकेशन सब कुछ रहता है। तो यहाँ पे भी प्राइवेट होता है, सब आईडीओज़ के थोड़ा थोड़ा रूल चेंज होते हैं। कुछ जो आईडीओज़ होते हैं वो पर्सनली आपको मेल करते हैं कि आप मुझे इतना फ़ंड सेंड कर दीजिए, मतलब जब आप एलिजिबल होंगे तो आपको मेल आता है, उस इथीरियम एड्रेस पे आपको फ़ंड सेंड करना होता है, तो उसके बदले में आपको फ़ंड सेंड करते हैं। तो बी एस सी पैड में कहीं भी क्लेम का होता है कि आप खुद ही क्लेम कर सकते हैं। तो यही सारी चीज़ें होती हैं, हर चीज़ में थोड़ा-थोड़ा अलग होता है। तो यहाँ पे बी एस सी पैड में जो जो इथीरियम चेन पे जो आते हैं उसमें फिर शायद उसमें जो फ़ीस है वो हंड्रेड डॉलर तक अप्रॉक्स फ़ीस लगती है एक ट्रांजेक्शन में। तो ये चीज़ मैंने नहीं कवर कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ मैं करता भी नहीं हूँ क्योंकि इसमें फ़ीस की ज़्यादा रिकॉर्डिंग तो कुछ अच्छे भी आते हैं। तो अगर जो आपका फ़ंड ज़्यादा है तो आप इसे कर सकते हैं। तो I hope बताइए वीडियो गाइस कैसा लगा हो, वीडियो थोड़ा लंबा हो गया हो, तो ये काफ़ी चीज़ें थी जो मैं कवर करना चाहता था। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अपनी अगली नई वीडियो में, तो दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।